बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाइन्थ क्लास बच्चों, आज का जो आप लोगों का टॉपिक है वो थर्मल एक्सपेंशन से ही रिलेटेड है। थर्मल एक्सपेंशन में आप लोगों ने पढ़ा था, थर्मल एक्सपेंशन दो किस्म की होती है सॉलिड्स में। एक हमारे पास थी लीनियर थर्मल एक्सपेंशन और जो सी दूसरी थी हमारे पास वो थी हमारे पास VolumeThermalExpansion. Linear thermal expansion जो सी थी वो हमारे पास लास्ट टॉपिक टॉपिक था जिसके अंदर आप लोगों ने अल्फ़ा की वैल्यू को फाइंड आउट किया था। आज का जो सा आपका टॉपिक है वो आप लोगों के पास है VolumeThermalExpansion. अगर बच्चों आप लोगों को याद हो तो फर्स्ट चैप्टर में आप लोगों ने वॉल्यूम का जो सा यूनिट पढ़ा था वो मीटर क्यूब पढ़ा था। क्यों? वॉल्यूम जो सा होता है वो लेंथ, वो जो वॉल्यूम है वो इक्वल होता है हमारे पास length into width into height, यानी कि लंबाई ज़रब चौड़ाई ज़रब ऊंचाई के वॉल्यूम हमारे पास उसके इन तीनों चीज़ों के बराबर होगा। अब जो वॉल्यूम एक्सपेंशन है वो किस तरह अफेक्ट करता है आ, आ, किसी भी चीज़ के वॉल्यूम के ऊपर, स्पेशली सॉलिड्स के, तो हम लोगों ने ये चीज़ देखनी है। सबसे पहली चीज़ नाइन्थ क्लास यहाँ पर आप लोग देखें कि यहाँ पर हमारे पास एक सॉलिड चीज़ पड़ी हुई है, इसको एक अभी स्पेसिफिक इसका टेम्परेचर है, स्पेसिफिक टेम्परेचर के ऊपर इसके ऊपर हम लोगों ने इसे रखा हुआ है। स्टार्ट में इसका जो सा वॉल्यूम है वो वही we not है हमारे पास, और जो इसको टेम्परेचर दिया जाएगा वो हमारे पास टी नॉट है। ये वो स्टार्टिंग टेम्परेचर है जिसके ऊपर हम लोगों ने इसको टेम्परेचर देना स्टार्ट किया है। आप लोगों को बताया था मैंने कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाया जाता है, जैसे जैसे टेम्परेचर हम लोग इंक्रीज़ करते हैं, वैसे वैसे किसी भी जिस्म का जो सा टेम्परेचर है वो इंक्रीज़ करना शुरू कर जाता है और साथ साथ उसके जो से मॉलिक्यूल्स हैं वो वाइब्रेट करना शुरू कर देते हैं। मॉलिक्यूल्स जब वाइब्रेट करना स्टार्ट करते हैं तो पहले मॉलिक्यूल्स का जो सा एम्पलीट्यूड होता है वो कम होता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उन मॉलिक्यूल्स का जो सा एम्पलीट्यूड है वो बढ़ जाता है। इसी हिसाब से उस जिस्म में, उस बॉडी में एक्सपेंशन स्टार्ट हो जाती है। अब क्योंकि हम लोग VolumeThermalExpansion कर रहे हैं तो वॉल्यूम के बारे में आप लोगों ने जो बेसिक चीज़ ध्यान में रखनी है वो ये है कि वॉल्यूम हम के हमारे पास थ्री डायमेंशन में हमारे पास वॉल्यूम को फाइंड आउट किया जाता है। अब ये हमारे पास वो बॉक्स था जिसका हम लोगों ने फाइंड आउट करना था वॉल्यूम एक्सपेंशन। सबसे पहली चीज़ बिल्कुल उसी तरह आप लोगों ने जो लास्ट टॉपिक में पढ़ा था लीनियर थर्मल एक्सपेंशन में कि जैसे आ, किसी भी सॉलिड चीज़ को, किसी ठोस चीज़ को जब हम लोग गर्म करने लगते हैं तो उसमें लीनियर थर्मल एक्सपेंशन होता है। तो इसी तरह हमारे पास यहाँ पर है। सबसे पहली चीज़ ये हमारे पास ओरिजिनल वॉल्यूम है जब हम लोगों ने, और ये हमारे पास वो स्टार्टिंग टेम्परेचर है जिसके ऊपर इसको टेम्परेचर प्रोवाइड करना स्टार्ट किया है। जब टेम्परेचर प्रोवाइड करना स्टार्ट किया है तो ज़ाहिर सी बात है जो ओरिजिनल वॉल्यूम है उसमें एक्सपेंशन हुई, तो जब एक्सपेंशन होगी तो ये तीनों साइड से होगी, लेंथ से भी होगी, उसकी विड्थ से भी होगी, उसकी हाइट से भी होगी। तो जो उसमें एक्सपेंशन ये जो डॉटेड लाइन से आपको शो हो रही है, ये हमारे पास वो चीज़ हो गई जो इसमें आहिस्ता आहिस्ता जो इसका वॉल्यूम इंक्रीज़ करता चला गया। अब जो बेसिक बात आप लोगों ने बच्चों याद रखनी है वो यही है कि जितना ज़्यादा वॉल्यूम होगा उतनी ही ज़्यादा उसमें चेंजिंग होगी, उतनी ही ज़्यादा उसमें जो वॉल्यूम है उस वो इंक्रीज़ करेगा। जितना कम वॉल्यूम होगा उतना ही उसमें इंक्रीज़ होने के चांसेस ज़्यादा नहीं होंगे, बल्कि वो थोड़ा ही इंक्रीज़ करेगा। देखिए यहाँ पर change in volume is equal to del V is equal to V minus V naught. V वो है जो हम लोगों ने जब टेम्परेचर को बढ़ा दिया तो टेम्परेचर बढ़ाने के बाद जो वॉल्यूम हमारे पास आया ये वो वी है और ये हमारे पास ओरिजिनल वॉल्यूम है, वॉल्यूम में तब्दीली होगी हमारे पास। इसी तरह चेंज इन टेम्परेचर हमारे पास है, टेम्परेचर में तब्दीली is equal to del T is equal to T minus T naught. T कौन सा टेम्परेचर है? एक तो हमारे पास स्टार्टिंग टेम्परेचर था, इनिशियल टेम्परेचर था, लेकिन जब हम लोगों ने टेम्परेचर को बढ़ाना शुरू किया तो ये वो टेम्परेचर है जिसको बढ़ाने से ऐसा ऐसा जिसको जब बढ़ा दिया है तो फाइनल पर पहुंचकर जो सॉलिड चीज़ में एक्सपेंशन होगी ये वो है टी माइनस टी नॉट। उसके बाद जो आप लोगों ने मैथमेटिकल फॉर्म निकालनी है वो हमारे पास ये है, मैंने आप लोगों को बताया था कि जितनी ज़्यादा हमारे पास ओरिजिनल वॉल्यूम होगा उतना ही उसमें चेंजिंग आएगी। मीन टू से कि del V directly proportional to V naught. इसी तरह del V directly proportional to del T, जितना ज़्यादा टेम्परेचर इंक्रीज करेगा उतनी ही उसमें चेंजिंग आती, उसके वॉल्यूम में चेंजिंग आती जाएगी। अब इनको हम लोग इकट्ठा करके लिख देते हैं। यहाँ पर देखें साइड पर दोनों साइड पे हमारे पास डेल we है, उसको एक साइड पे लिख दिया directly proportional to V naught del T. आपको पता है कि जब हम लोगों ने लीनियर थर्मल एक्सपेंशन टॉपिक किया था तो उसमें हमारे पास हम लोगों ने डायरेक्टली जो प्रोपोर्शनल था उसको हम लोगों ने अल्फा में कन्वर्ट कर दिया था। यहाँ पर चूंकि हम लोग वॉल्यूम फाइंड आउट कर रहे हैं इसलिए हमारे पास आ जाएगा del V is equal to beta V naught del T. उसके बाद बच्चों ये जो बी है, बी जो सा है बीटा, इसको बी नहीं बोला, सॉरी इसको बीटा बोला जाएगा। जो बीटा है उसको बोला जाता है VolumeThermalExpansion। जो VolumeThermalExpansion है, वॉल्यूम में हरारती फैलाव, वो हमारे पास अगर उसको फाइंड आउट करना है तो हम लोग बीटा को यहीं पर लिखा रहने देंगे। डेल we तो इधर ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो जो ये वाली वैल्यूज़ हैं ये जब दूसरी साइड पर जाएंगी तो ये दूसरी साइड पर जाकर डिवाइड के हो जाएंगी। Beta is equal to del V over V naught del T. अब बच्चों यहाँ पर देखो कि हमारे पास जो बीटा है वो क्या उसकी डेफिनेशन निकलेगी हमारे पास। देखिए यहाँ पर del V over V naught mean to say कि ये जो सी चीज़ है इसमें हमारे पास फ्रैक्शनल चेंज आ रहा है, ठीक है, ये फ्रैक्शनल आ रहा है हमारे पास, और ये जो फ्रैक्शनल इंक्रीज आ रहा है मतलब जो टेम्परेचर वॉल्यूम में चेंजिंग आ रही है ओरिजिनल वॉल्यूम के साथ, वो किसके साथ आ रही है, वो हमारे पास डेल टी के साथ आ रही है। डेल टी पर केल्विन टेम्परेचर के साथ जो तब्दीली आ रही है वॉल्यूम में, उसको हम लोग वॉल्यूम में हरारती फैलाव बोलेंगे। अच्छा बच्चों, अगर आप लोगों को बोला जाता है कि आप लोगों ने वो वॉल्यूम निकालना है जो गर्म करने पर आता है, तो उसके लिए सेम वही मेथड लीनियर थर्मल एक्सपेंशन वाला हम लोगों ने ऊपर देखा था कि del V is equal to V minus V naught. तो मैंने यहाँ पर इस जो इक्वेशन नंबर वन है यहाँ पर देखिए मैंने इसको दोबारा से राइट किया, del V is equal to beta V naught del T. तो del V V minus V naught के इक्वल हो गया, बाकी एज it is लिख दी हमने। तो वी को इधर लिखा रहने दिया, जो we not है उसको दूसरी साइड पर लेकर गए तो वो प्लस फॉर्म में आ गया, V naught plus beta V naught del T. V is equal to, इन दोनों में से we not को हम लोगों ने कॉमन निकाल लिया, तो इन ब्रैकेट हमारे पास यहाँ से क्योंकि ये बाहर चला गया ये वन आ गया और one plus beta del T आ गया। अगर आप लोगों को बोला जाता है कि जो टेम्परेचर बढ़ाने से आप लोगों के पास वॉल्यूम आता है उसको फाइंड आउट करना है, तो वो आप लोग इस फार्मूले की मदद से फाइंड आउट करोगे। अब जो नेक्स्ट हमारे पास बारी आती है वो हमारे पास आती है इनके फार्म यूनिट निकालने की। बीटा का क्योंकि हमारे पास फार्मूला निकला था beta is equal to del V over V naught del T, तो जो वॉल्यूम होता है वो हमारे पास होता है मीटर क्यूब ओवर, यहाँ पर भी वॉल्यूम है वो मीटर क्यूब हो गया। टेम्परेचर का यूनिट हमारे पास केल्विन है, तो मीटर क्यूब मीटर क्यूब से कट हो जाएगा। यहाँ पर हमारे पास के है, के की नीचे वाली तो पॉजिटिव है, लेकिन जब इसको ऊपर लेकर आएंगे तो ये माइनस वन हो जाएगा, तो इसलिए हम लोग बोलेंगे के beta is equal to per kelvin, ये इसका यूनिट हो गया। अब बच्चों जो बेसिक चीज़ फाइंड आउट करनी है वो हमारे पास ये है कि बीटा जो है हम लोगों, मैंने आपको अभी बताया ऊपर कि बीटा जो है हमारे पास वो थ्री साइडेड होता है, थ्री साइड का प्रोडक्ट जो सा होता है वो बीटा के इक्वल होगा हमारे पास, वो वॉल्यूम में आ जाता है। अब क्योंकि हम लोगों ने लीनियर थर्मल एक्सपेंशन जब अल्फा पढ़ा था तो उसमें हमारे पास सिर्फ एक ही साइड थी, लेंथ को हम लोग डिस्कस कर रहे थे, इसलिए उसमें हम लोगों ने लेंथ के अकॉर्डिंग ही काम किया। अब यहाँ पर beta is equal to three alpha, beta में हम लोग किसको फाइंड आउट करते हैं, हम लोग VolumeThermalExpansion को फाइंड आउट करते हैं, जबकि अल्फा में हम लोग लीनियर थर्मल एक्सपेंशन को फाइंड आउट करते हैं। अगर बच्चों आप लोगों ने अपना टेबल याद किया होगा तो उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि एल्यूमिनियम जो सा है उसकी जो सी लीनियर थर्मल एक्सपेंशन तूली हरारती फैलाव उसका जो सा दे दिया गया वो हमें two point four into ten raise to power five दे दिया गया है, लेकिन जो बीटा की उसकी वैल्यू दे दी गई है वो हमें seven point two into ten raise to power minus five दे दी गई है। उसको निकालने का तरीकाकार क्या है, क्योंकि ये अक्सर एमसीक्यूज में भी ये चीज़ पूछी जाती है कि आप लोग बताएं अल्फ़ा की वैल्यू दे दी जाती है तो बीटा की वैल्यू को फाइंड आउट करना किया जाता है, डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं, उसमें से हम लोगों ने उनको चूज़ करना होता है। तो beta is equal to three alpha, three alpha के बाद हम लोगों ने थ्री को एज इट इज़ राइट किया। यहाँ पर आप लोग देखें कि एल्यूमिनियम की हमें लीनियर थर्मल एक्सपेंशन ऑलरेडी दे दी गई है, लीनियर थर्मल एक्सपेंशन की वैल्यू लिखी, उसको थ्री से मल्टीप्लाई किया and then answer is seven point two into ten raise to power minus five हो गया, और साथ आप लोग पर केल्विन उसका यूनिट लगा दोगे। ये आप लोगों का टॉपिक है जो आप लोगों ने याद करना है। ओके बच्चों, अल्लाह हाफिज़।